डॉलर के बरफीले आइलेंड और दुनिया के सबसे सस्ते आइलेंड में देखो इसे, मुझे लग रहा है हम सब इस पर फिट नहीं आप आएंगे मेरे इस नए आइलेंड पर मेरा पहला कदम ये लो तुम्हारा एक डॉलर शुपरिया सर्फ मुझे बेचने के लिए शुक्रिया अब ये तुम्हारा हुआ दोस चलो देखते हैं मैंने क्या खरीदा मैंने जितना सोचा था ये उससे काफी ज्यादा छोटा निकला एक डॉलर में आपको मिलता है इटों का धेर और एक पुराना कमोड मुझे बात्रूम मिल गया और धेर सारे लकडी के खंबे ये तो यहाँ पर जमीन नहीं है जितने यहाँ पर लकडी के खंबे है तरसे इने पाइलेंस कहते हैं जितने बोट में बैठके निकलते हैं और जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ कुछ भी नहीं है तो मैं इसे उड़ाने वाला हूँ लेकिन आगे इस वीडियो में हम जाने वाले हैं एक सो पचास मिलियन डॉलर के आइलेंड पर और उसके साथ ही दो सो पचास मिलियन डॉलर के आइलेंड पर भी पर पहले हम जाएंगे इस $1,000,000 के आइलेंड पर जिसका नाम है Monkey Island हाँ आपने बिल्कुल सहीं सुना ये आइलेंड वाकई में सेकलों बंदरों से भरा हुआ है मैं समझ सकता हूँ उससे Monkey Island क्यों कहता है इसका नाम क्या है? ये और्डी है ओ, ओ, इसने मेरा ओरेंज चुरा लिया, खाना दिखा नहीं कि तूट पड़ा, इस साइलेंट के सभी बंदरों के पास अपना पेट भरने की एक स्ट्राटेजी है, वो आपको विश्वास दिलाएंगे कि वो आपके दोस्त हैं और फिर आपका खाना छीन लेंगे, तुम ले शुक्रिया, ओके, मुझे कैमरा वापस मिल गया, क्या तुम्हारी टोपी, इसे तुम्हारी हैट चाहिए, ओके, आप इसे ले सकता है सर, लगता है ये दोनों धीरे-धीरे मेरे सारे कपड़े चुरा लेंगे, और इस आइलेंड की सबसे कूलस चीज ये बंदर नहीं है, क क्योंकि यहाँ जमीन नहीं है, आपको क्या लगता है, मुझे नहीं पता, मैं तो इस एक आइलेंड ही कहूंगा, आइलेंड के दूसरी योर, प्राइवेट रिलाक्सेशन एरिया और एक मसाज पालर भी है, जहां से पूरा समुद्र दिखता है, नोलन, कोशिश कराओ पान मैं ना गिर जाओ, मैं बंदर के साथ मसाज ले रहा हूँ, यह तो काफी कूल है, देखो कैसे तुम्हारे आसपास का पानी जम रहा है, क्या, इसमें बहुत महनत लगी, और